जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आज की हमारी नई क्लास जो कि सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट की है। और इसका मैं बहुत ही अच्छा टाइप जो कि औसत से जुड़ा हुआ टाइप है ये, तो औसत से जुड़े हुए सवालों को लेकर आया हूं। औसत यानी कि एवरेज, तो औसत से जुड़े हुए सवाल हैं। औसत हम किसी भी प्रकार की निकालते हैं, लमसम बोल सकते हैं कि जैसे एक कमरा है तो कमरे में किस उम्र के जो हैं लोग बैठे हैं, तो हम अगर 22 साल बोलते हैं तो सभी 22 के नहीं होंगे, हो सकता है कोई 50 का हो, कोई 20 का हो, कोई 18 का हो, मगर जब औसत निकाली जाती है, एवरेज निकाली जाती है, तो वो एक कॉमन एक पॉइंट निकाला जाता है, तो उसे औसत कहते हैं। तो इस क्वेश्चन में भी कुछ कॉमन बात होगी, तो इस क्वेश्चन को हम स्टडी करेंगे, तो ध्यान से सुनिएगा बच्चों। गोपाल ने पांच हजार रुपए आंशिक रूप से, गोपाल ने क्या किया, आंशिक रूप से चार परसेंट और पांच परसेंट, कितने कितने परसेंट बच्चों, चार परसेंट और पांच परसेंट की दर से दो लोगों को उधार दिए। बंदे ने क्या किया, पांच हजार रुपया लिया और दो बंदों को पैसा दे दिया। कितना कितना दे दिया, एक को दिया चार परसेंट, दूसरे को दिया पांच परसेंट। इतना समझ आया जी? ये फर्स्ट है और ये सेकंड पर्सन है। <clears throat> ठीक है जी, इतना समझ आ गया जी। इसके बाद आगे बढ़िए, दो वर्ष बाद उसे चार पॉइंट दो वार्षिक औसतन की दर से जो है ब्याज प्राप्त हुआ, यानी कि इन दोनों से जो है फोर पॉइंट टू परसेंट की दर से जो है दो साल बाद ब्याज प्राप्त हुआ। तो इसका मतलब इन दोनों में अंतर कितने का आया, अब दोनों में अंतर कितने का आया बेटा, पॉइंट टू का आया। कितने का आया, पॉइंट टू, यानी कि जीरो पॉइंट टू परसेंट। अगर हम इसका अंतर निकालें तो कितने का अंतर आया, क्रॉस में निकालना होता है, जीरो पॉइंट एट परसेंट, सही है। तो यानी कि इस वक्त अगर हम देखें तो पहले का भाग जीरो पॉइंट एट आ रहा है, दूसरे का भाग जो है वो जीरो पॉइंट टू आ रहा है, ठीक है। तो ये पहले का आ गया, ये पहला है फर्स्ट और ये सेकंड। तो पहले का आ गया जीरो पॉइंट एट, दूसरे का आ गया जीरो पॉइंट टू, पॉइंट से पॉइंट हटा दिया तो एक का आ गया फोर और एक के आ गया वन, ठीक है। आई होप कि आपको ये बात तो क्लियर हो गई होगी, फोर रेशियो टू कैसे बना है। इसको हमने रेशियो में बदला तो टोटल रेशियो कितनी हुई बच्चों, पांच हो गई। कितनी होगी, पांच। अब इन्होंने पूछा क्या है कि चार परसेंट वाला, ये जो पहला बंदा है, कौन सा है बंदा, चार परसेंट वाला है, इसको कितना धन प्राप्त होगा, चार परसेंट वाले को। तो चार बटा पांच टोटल परसेंट, अम, जो रेशो होती है वो नीचे आती है, गुना टोटल पैसा कितना डिवाइड हुआ पांच हजार रुपया, तो कितना आ गया बच्चों चार हजार रुपया। ये पहले बंदे को मिलेगा चार हजार रुपया फर्स्ट पर्सन को। अगर ऐसे सेकंड पर्सन पूछा होता तो एक बटा पांच गुना पांच हजार यानी कि एक हजार रुपया टोटल आपको पता लग रहा है। चार हजार एक को मिला तो दूसरे को क्या मिलेगा पांच हजार, मतलब सॉरी हजार रुपया, तो टोटल हो जाएगा पांच हजार। तो इसलिए हमारा आंसर जो है वो पहले बंदे को यानी कि चार परसेंट वाले को कितना मिलेगा चार हजार रुपए। ये इसका सही आंसर है। ठीक है जी, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सेम इसी प्रकार से उठाया हुआ सवाल है। एक व्यक्ति ने पंद्रह सौ रुपए का कुछ भाग पंद्रह परसेंट और शेष दस परसेंट, मतलब पंद्रह सौ रुपए का कुछ भाग जो है वो पंद्रह परसेंट और दस परसेंट पर दे दिया और व्यक्ति ने कुछ दिनों बाद जो है बारह परसेंट औसत यानी कि कितना बारह परसेंट औसत की दर पर ब्याज प्राप्त हुआ। तो दस परसेंट वाले का निकालना, ये दस परसेंट वाले का, ठीक है। सबसे पहले माइनस करो तो कितने रह गए इसके तीन, यहां से माइनस किया तो दो, ठीक है जी। ये ही रेशियो बन जाती है। कौन सी रेशियो बन जाती है, मैं कलर बदल देता हूं कि आपको अच्छे से समझ आ जाए। ये मैंने ब्लू कलर ले लिया, ये रेशियो बन गई है। ये रेशियो में अगर बनती है तो बनाओ, नहीं बनती है तो मत बनाओ। टोटल रेशियो कितनी होगी बच्चों, पांच होगी। अब आपको निकालनी किसकी है, दस परसेंट वाले की। तो दस परसेंट वाले की रेशियो निकालनी है तो रेशियो कितनी बनी तीन, टोटल रेशियो पांच गुणा पंद्रह सौ, ठीक है। तो पांच दिए पंद्रह, तो तीन तीन नौ, नौ सौ, कितना आ जाएगा नौ सौ, ठीक है। अच्छा आप बोलोगे सर ठीक है ये तो आपने निकाल दी थी दस परसेंट वाले की, आप निकालो वाला पंद्रह परसेंट वाले की, तो दोनों का जोड़ आंसर सही होगा कि गलत होगा? मैं बोल रहा ठीक है देख लेते हैं। तो दो बटा पांच गुना पंद्रह सौ, देखो पांच थी पंद्रह तो कितना आ गया छह सौ, और नौ सौ जमा छह सौ कितने हो गए पंद्रह सौ, ठीक है। तो इसका मतलब हमारा मैटर जो है वो बिल्कुल सही है, नौ सौ ही इसका सही आंसर है, क्योंकि हमसे अभी जो पूछा गया है वो दस प्रतिशत का पूछा है। किसका पूछा था, दस प्रतिशत का। I hope कि आपको ये टॉपिक जो है अब औसत पर जो है ब्याज पर अगर जब पैसा दिया जाएगा तो आपको ये टॉपिक जो है वो अच्छे से क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। क्वेश्चन क्या है, ध्यान से देखिएगा।
एक व्यक्ति ने बैंक से आठ हजार रुपए इस शर्त पर लिए या उधार लिए कि पहले वो पांच साल के लिए छह परसेंट, पहले पांच साल के लिए छह परसेंट, अगले तीन वर्षों के लिए आठ परसेंट और इसके बाद आठ वर्षों के लिए दस परसेंट साधारण ब्याज लगेगा। ठीक है जी, मतलब आगे आगे के लिए ब्याज जो है वो अलग अलग लगता ही रहेगा ब्याज जो है। ठीक है जी, तो इस प्रकार से जो है ब्याज चलता रहेगा। तो यदि उसने बारह वर्ष के अंत में ही उधार वापस दे दिया है तो बताओ कि उसने ब्याज कितना देना पड़ा। ध्यान से सुनिएगा क्वेश्चन को। एक आदमी है, जैसे मैं ही हूं, बैंक में पैसे शुरुआत किए, ठीक है, पहले पांच साल के लिए छह परसेंट लगेगा, जैसे पहला साल, दूसरा साल, तीसरा साल, चौथा साल, पांचवा साल, ये पहले पांच साल आगे जिसपे छह परसेंट ब्याज लगना है। ठीक है, आ, अगले तीन वर्षों के लिए यानी कि पांच साल के आगे छह, सात, आठ, इनके लिए कितना परसेंट ब्याज लगेगा? इनके लिए लगेगा जी आठ परसेंट। सही है जी। इसके बाद आठ वर्षों के लिए यानी कि इसके आगे के जो आठ वर्ष हैं, यानी कि आगे चलाइए, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, ठीक है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ, सोलह, ठीक है, इतने सालों के लिए कितना परसेंट ब्याज चलेगा? दस परसेंट ब्याज। मगर व्यक्ति ने क्या किया है, बारह साल के यानी कि यहां से लेकर यहां तक ही उसने स्टॉपेज कर दिए, इतने समय में ही उसने पैसा पूरा दे दिया है। ठीक है, ये ध्यान रखना, ये चार्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसी से क्वेश्चन बन गया। अब आपको सिखाया है बच्चों S I equal to P into R into T over hundred, बोलना ये बिल्कुल सही है, यही सिखाया था, मैं बोलूंगा हम भी यही करेंगे। प्रिंसिपल क्या हुआ, जो स्टार्टिंग पैसा है आठ हजार रुपया। <clears throat> रेट और टाइम का ध्यान रखना है, रेट और टाइम क्योंकि ये चेंज हो रहा है पहले पांच साल के लिए, क्योंकि मैं कलर बदल देता हूं क्योंकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए, आपकी क्लियरेंसी करवाना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखिए पहले पांच साल के लिए ब्याज कितना बन रहा है, पहले पांच साल के लिए बच्चों छह परसेंट सर, इसलिए हम यहां पर पांच गुणा छह कर देंगे। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इसके आगे के साल के नहीं है, आगे के साल के लिए तीन साल के लिए, अगले तीन साल के लिए कितना, आठ परसेंट प्लस तीन गुणा आठ भी हो जाएगा। <clears throat> उसके आगे के साल गिनिए, अब उसने पूरे आगे तक नहीं किया है, तो अब कितने साल लग रहे हैं, एक दो तीन चार, उसके आगे तो उसने ज-, भरा ही नहीं ना, उससे पहले ही उसने पूरा पैसा भर दिया। तो चार साल के लिए कितने परसेंट ब्याज भर रहा है, दस परसेंट, क्योंकि इनका कितना है दस परसेंट, तो गुणा दस अपॉन हंड्रेड। आई होप कि आपको ये क्वेश्चन का मेथड जो है वो सबसे अच्छा लगा होगा और क्लियरेंसी भी हो चुकी होगी इस क्वेश्चन की। ठीक है जी, दोनों जीरो से दोनों जीरो गए, अस्सी ये आ गया आपके बेटा। ठीक है जी, ठीक है, पाँच छः के तीस, अड़तीस चौबीस और ये चालीस, तो इसको टोटल कर लीजिए, अस्सी गुना चौरानवे, और चौरानवे को करेंगे, अ, आठ से तो कितना होता है सात सौ बावन, यानी कि सेवन फिफ्टी टू, तो ये जीरो लग जाएगा। तो ये इसका हल भी आ जाएगा, ब्याज भी आ जाएगा। ये तरीका है इस क्वेश्चन का ब्याज निकालने का। चलो एक और क्वेश्चन हम लगाएंगे, तो आई होप कि आप क्वेश्चन को समझ पाएंगे और दिल से समझेंगे। <coughs> सोचिए, किसी धनराशि पर पहले दो वर्ष के लिए, मतलब कोई राशि है जिसके दो सालों के लिए चार परसेंट, अगले चार साल के लिए छह परसेंट और इससे अधिक समय के लिए आठ परसेंट ब्याज जो है वो जोड़, जोड़ा गया। यदि नौ वर्षों में कुल साधारण ब्याज जो है वो ग्यारह सौ बीस, यानी कि इसमें ब्याज दिया है, मूलधन निकालना यानी कि वे धन ज्ञात करें। क्वेश्चन को समझते हैं पहले, तो क्वेश्चन को समझिए, पहला साल और ये दूसरा साल, इन दो साल के लिए जो है चार परसेंट ब्याज होगा, इन, इनके लिए कितना होगा चार परसेंट। अगले चार साल के लिए छह परसेंट, यानी अगले साल मतलब तीन चार पाँच छह, इधर तक के लिए कितने परसेंट ब्याज होगा छह परसेंट। और इससे अधिक के लिए, किसके अधिक के लिए, यानी कि सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ऐसे सोन जितने मर्जी साल के लिए, ये सारा का सारा ब्याज कितना चलेगा आठ परसेंट चलेगा। अब व्यक्ति ने क्या किया है, नौ वर्षों में ही पैसा जो है वो भर दिया, यहां से लेकर यहां तक। बस अब हम क्वेश्चन को समझ लिए हैं। तो अब क्या है कि साधारण ब्याज जो है वो P into R into T over hundred के बराबर होता है। आई होप कि आपको मेरी बात जो है वो क्लियर हो गई होगी। इक्वल टू थोड़ा सा क्या हुआ, हाँ, अब ब्याज हमारे पास इस बार क्वेश्चन में ब्याज दिया है, यानी कि 1120 क्या दिया है, ब्याज दिया है बच्चों। तो पी ये हो गया। अब पिछले क्वेश्चन की तरह अब उसने 9 सालों में पैसा पूरा किया है, तो पहले 2 साल के लिए क्या रहेगा, मैं कलर चेंज कर लेता हूं फिर से समझाने के लिए आपके लिए। <coughs> ध्यान से देखिएगा, पहले 2 साल के लिए ब्याज कितना लग रहा है, 4% सर, तो इसलिए 2 गुना 4 आया, ये तो क्लियर हो गया होगा। अगले, क्योंकि हमने यहां तक चलना है, यहां तक, अगले 4 साल के लिए कितना ब्याज है सर, 6%, तो वो भी आएगा 4 गुना 6। उसके अगले तो उसने तो 9वें साल में भर दिए, यानी कि 3 ही आए ना ईयर, तो 3 गुना 8। बच्चों को ना यहाँ पर बहुत ज्यादा कंफ्यूज होती है, सर आपने 3 गुना 8, ये 3 कहां से पैदा हो रहा है, तो यहां से पैदा हो रहा है, ठीक है जी, बटा 100, ठीक है। अब आपने ये 100 से मल्टीप्लाई कर लीजिए, 11 गुना ये हो जाएगा, मतलब 11 20 को आपने 100 से गुणा कर देना, पी चार दूनी आठ, छः चौके चौबीस और आठ ये भी चौबीस, ठीक है जी। I hope कि आपको मेरी बातें जो हैं वो अच्छे से क्लियर हो रही होंगी। तो ये टोटल प्लस कर लीजिए तो कितना हो गया 56, ठीक है बच्चों, जो कि आपका किससे हो जाएगा 1120 इंटू हंड्रेड, और 56 को अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो वो 2 से, तो ये आएगा 112 होते हैं इसलिए आ गया तो 2000, 2000। तो P की वैल्यू कितनी हो जाएगी बच्चों, 2000, यानी कि मूलधन कितना हो गया 2000 रुपए। कितना हो गया बेटा, 2000 रुपए। इस प्रकार से जो है साधारण ब्याज भी पूछ सकते हैं, मूलधन भी पूछ सकते हैं, तो आपको ये दोनों तैयार करने हैं। ये टाइप है औसत से जुड़ा हुआ, जो कि हमारे चैप्टर साधारण ब्याज में बनता है क्वेश्चन। अगला सवाल या अगला प्रकार है जो कि 10% एक धन 10% वार्षिक साधारण ब्याज की दर से कितने वर्ष में 4 गुना हो जाएगा। बहुत ही सिंपल सवाल बच्चों, कैसे, 1 रुपया आपका है और वो 4 रुपए बन जा रहा है, बोला कितने सालों में बन रहा है, पर मुझे ये मालूम है उसमें 3 रुपए जब जमा हो रहे हैं तो वो जो है क्या बन रहा है, 4 रुपए बन रहा है। और कैसे बन रहा है, 10% से, बस हो गया हमारा S I is equal to P into R into T over hundred. तो P आपको मूलधन कितना था, 1 रुपया, ठीक है जी, रेट आपका 10, टाइम आपको निकालना है बटा 100, ब्याज कितना मिल रहा है एक बारी में 3, इसलिए मैंने 3 ले लिए, 0 से 0 गया तो T की वैल्यू कितनी हो जाएगी बच्चों, 30।
यानी कि कितने सालों में हो रहा है? तीस सालों में हो रहा है। तो आई होप कि आपको ये टाइप जो है ना वो जल्दी से आँखों से ही समझ आने शुरू हो गए होंगे। जब बार बार आप प्रैक्टिस करोगे तो बहुत ही अच्छे से आपको क्लियर होंगे। तो इस क्वेश्चन को ध्यान से सुनना है। फिर से देखो एक और क्वेश्चन आया है, कोई धन है पाँच परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से कितने वर्षों में तीन गुना हो जाएगा। साथ साथ में ट्राई किया करो, वीडियो को देखते देखते साथ साथ में ट्राई करना होता है। बोला एक रुपया तीन रुपए बन गए, तीन गुना का मतलब होता है थ्री टाइम्स, एक का मतलब तीन गुना, तो इसमें दो रुपए जमा हुए तो तीन रुपए बने हैं। वही तरीका क्या, S I equal to P into R into T over hundred. S I ब्याज कितना मिला, एक्स्ट्रा पैसा क्या लगा टू, प्रिंसिपल आपका एक रुपया, टाइम सॉरी रेट आ गया पांच, टाइम आपको निकालना है बटा सौ हो गया, पांच से गया तो पांच दूनी दस, तो टी कितना आ गया बेटा, टी कितना आ गया चालीस साल। आई होप कि आपको मेरा जो ये क्वेश्चन करने का तरीका है वो अंडरस्टैंड हो चुका होगा। तो ये क्वेश्चन जितने ज्यादा आपको अंडरस्टैंड होंगे उतनी ज्यादा बेहतरी से आपका स्पीड बनेगी। स्पीड की ही वैल्यू होती है। तो ये क्वेश्चंस के आपको जो टाइप्स हैं वो बहुत अच्छे से क्लियर करने। अब ये टाइप फिर से बदल गया। अब आप बोलेंगे सर फिर से टाइप बदल गया। भैया टाइप तो बदलेंगे ही। एक धनराशि है वो पांच साल में तीन गुनी हो जाती है। क्या बोला है, एक रुपया है पांच साल में जो है वो थ्री टाइम्स हो जाए पांच साल में। ठीक है जी, पांच साल का मतलब ये हो गया थ्री टाइम्स, यानी कि दो रुपए जमा हुए तो ही हुआ। अब कितने सालों में, यानी कि यही एक रुपया जो है कितने सालों में पांच गुना हो जाएगा, यानी कि चार रुपए जमा हो जाएंगे इसके। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। ठीक है, तो क्वेश्चन जो है वो बहुत ही अच्छे से जो है वो बनते हैं इसी प्रकार से, और आपको इन क्वेश्चंस को ही मेंटेन करना है। तो किस प्रकार से हम इस क्वेश्चन को करेंगे तो देखें इसको। एक रुपया मैंने बताया आपको तीन रुपए बन रहा है, यानी कि दो रुपए आपको जो है एक्स्ट्रा आए। ठीक है, कब आए थे? जब आपका पास एक रुपया था। ठीक है, इसी प्रकार से एक रुपए का तीन बन रहा है, गुना हो रहा है, तो कितने सालों में ये पांच गुना हो जाएगा। ठीक है जी, पांच गुना हो जाएगा पांच।
सोचिए सोचिए, ध्यान से सोचिए, बहुत ही सिंपल सा सवाल है। देखिए मैं ध्यान से समझा देता हूं फिर से। पांच साल ये दिए हुए हैं, ठीक है, दूसरे के साल पता नहीं है, तो मैंने क्या किया, पांच साल ये ले लिए और ये दूसरे का टाइम पता नहीं है, ठीक है, इतना समझ आया है ना। पांच साल क्यों लिए, एक पांच साल में था, दूसरे का पता नहीं है, मगर ये पता है कि एक का दो रुपए एक्स्ट्रा लगे हैं, एक में चार रुपए एक्स्ट्रा आ रहे हैं, ये तो प-, समझ आ गया होगा। दो रुपए एक में आए और चार रुपए एक में आए, बस दो एक कम दो, दो दूनी चार, तो टी की वैल्यू कितनी आ गई, दस। कितनी आ गई बच्चों, दस। आई होप कि आपको ये मेथड भी क्लियर हो गया होगा। ये बहुत ही सिंपल मेथड है, तो इसको आपने ध्यान में रखना है। दस साल, ये देख सकते हैं आपके सामने ये क्वेश्चन का आंसर था। एक और बार हम इस क्वेश्चन को परफेक्ट करेंगे, ध्यान से सुनना आप मेरी बात को। कोई धन है बीस साल में सात गुना हो रहा है, मतलब एक रुपया जो है वो सात रुपए बन रहा है। कैसे बन रहा है, जब छह रुपए जुड़ रहे हैं सर तभी बनेगा, तो बीस सालों में बन रहा है। कितने सालों में बन रहा है, बीस सालों। तो बताओ कि कितने सालों में वही एक रुपया जो वो तेरह रुपए बनेंगे, तो उसमें कितने रुपए जमा हुए, बारह रुपए। टाइम हमें पता नहीं है, टाइम नहीं पता बच्चा, क्या नहीं पता है, टाइम नहीं पता है। तो बस सर कुछ नहीं है, बीस ओवर टाइम टी हो गया और बीस बटा बारह हो गया। अब आपको समझ आ गया होगा कि सर क्या बोल रहे हैं, अब आपको आंसर भी लग गया होना पता, ठीक है जी। तो कैलकुलेट कर लीजिए, तो कैलकुलेट कर लीजिए, तो कैलकुलेट कर लीजिए तो कितना आंसर आ जाएगा बेटा। एक में आया छः, बीस, बीस, बीस क्यों लिख दिया यहाँ पे, यहाँ पे इसलिए गलत है। एक में आया छः, एक में आया बारह, छः कम छः, छः दूनी बारह, दो से ये क्या है चालीस, चालीस आएगा। यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक किया था, मैं फिर से एक बार क्लियर कर देता हूँ इस क्वेश्चन को। आई होप कि आपको वैसे क्लियर हुआ होगा, फिर भी मैं क्लियर करवाऊंगा। क्या कहता है कि बीस सालों में सात गुना, यानी एक रुपया जो है बीस सालों में क्या हो गया है आपका सात गुना, यानी कि छह रुपए प्लस हुए हैं तो बना है। अब बोला वही धन एक रुपया ही तेरह गुना कितने समय में हुआ, जब बारह रुपए जमा हुए, ठीक है। तो टाइम निकालना है, क्या निकालना है, टाइम बच्चों। तो वही आ गया बीस साल, टाइम हमें दूसरे का पता नहीं है जी, ठीक है। अब एक्स्ट्रा पैसा यानी कि कितना बना था जी, एक में छह बना था, दूसरे में जी बारह बनना चाहिए जी, इसलिए मैंने बारह लिखा। तो छह कम छह, छह दूनी बारह, वो दो जो है वो बीस से गुणा किया तो कितना हो गया, चालीस हो जाएगा ना जी। तो टी कितना हो गया, चालीस साल। तो आई होप कि आपको ये भी टाइप जो है वो अच्छे से जो है वो क्लियर हुआ होगा।
तो चालीस साल, ये इसका सही आंसर रहेगा। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। किसी धन का आठ प्रतिशत वार्षिक दर से सात वर्ष का ब्याज उतना ही होगा जितना आठ हजार रुपए का चौदह वर्ष में दो प्रतिशत वार्षिक दर से ब्याज होगा। बहुत ही सिंपल सवाल है, याद रख लेना। इसके लिए हमारा एमडीएच फॉर्मूला चलता है। एमडीएच फॉर्मूला क्या है? M one T one D one over W one is equal to M two T two D two over W two के बराबर होता है। ये वर्क एंड टाइम चैप्टर में हम यूज करते हैं इस मेथड का, तो इस मेथड को हम यहाँ पर भी यूज करेंगे। कैसे करेंगे? थोड़ा सा बोलने का तरीका ही बदल जाएगा और सवाल तो वहीं का वहीं खड़ा रहेगा। तो I hope कि आपको मेरी बात क्लियर हो गई होगी। क्या कहता है, किसी धन, कोई धन, किसी धन मतलब पी की बात करें, आठ परसेंट से सात साल के लिए उतना ही होगा जितना आठ हजार रुपया जो है चौदह साल के लिए दो वर्ष के लिए होगा। ठीक है, दो प्रतिशत वार्षिक दर से होगा। ठीक है, तो अब आप बताएं कि धन क्या है। बस, तो P is equal to आठ हजार रुपया चौदह गुना दो बटा आठ गुना सात, आठ से काट दीजिए, कितना हो गया, हजार रुपया आ जाएगा, सात दूनी चौदह, दो दूनी चार, तो टोटल कितना हो जाएगा बच्चों, चार हजार रुपया। कितना हो जाएगा, चार हजार रुपया। कितना हो जाएगा बेटा, चार हजार रुपया। I hope कि आपको ये क्वेश्चन भी अच्छे से क्लियर हो गया होगा, ये मेथड भी क्लियर हुआ होगा। नहीं हुआ है तो एक बार फिर से हम इस मेथड पर एक क्वेश्चन लगा लेते हैं। <clears throat> क्या है, दस हजार रुपया बारह परसेंट के हिसाब से दस हजार रुपया है, जो कि बारह परसेंट की दर से पांच साल के लिए उधार दिया गया, और गणेश ने पांच हजार रुपया, गणेश ने क्या किया है, पांच हजार रुपया बीस सालों के लिए उधार दिया। दोनों ने अपनी अपनी अवधि के अंत में समान साधारण ब्याज अदा किया। तो गणेश ने किस दर से, गणेश की बात आ रही है तो गणेश दूसरी साइड है यानी कि यहां पर, तो दर मतलब रेट से उसने दिया है, तो निकालना है। तो रेट इधर रह गया, दस हजार ये आ गया। ठीक है, कैलकुलेट कर लो और कुछ भी नहीं है। साथ साथ में कॉपी पेंसिल लीजिए, वीडियो की तरह नहीं देखना है कि हम वीडियो देख रहे हैं जी, यहाँ पे फिल्म थोड़ी चल रही है। पांच एकम पांच, पांच दूनी दस जी, ठीक है जी, पांच एकम पांच, पांच चौके बीस, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो एकम दो, दो, अ, दो छिके बारह। तो रेट कितना हो जाएगा बच्चा, छह परसेंट। कितना हो जाएगा, छह परसेंट। छह प्रतिशत जो है वो दर से जो है वो ये रेट होगा।
तो आई होप कि आपको ये टाइप भी अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो ये थे साधारण ब्याज के कुल टाइप जो कि मैंने आपको आज पढ़ाए हैं और ये पिछली क्लासेस में कवर किए हैं। तो ये सारे के सारे टाइप साधारण ब्याज से थे। अब हम अगली क्लास के ऊपर जाएंगे, वो हो रहेगी हमारी क्लास कंपाउंड इंटरेस्ट की, यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज के टाइप्स की। तो हम उनको भी पूरा का पूरा लगाएंगे और बने रहिएगा हमारे साथ इसी चैनल पर Vijaypath Defence Education Palampur के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। तब तक के लिए अपना खास ख्याल रखो प्यारे बच्चों और प्रैक्टिस करते रहिएगा। जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।